आज मैं आपको चिकारी हूँ ब्लेक पेपर चिकन बनाना तो इसमें हमें जिस चीज की ज़रुत पड़ती है वह मैं बताती हूँ आपको लेमन वाटर चाहिए इसके अंदर मुझे जितनी इसमें ज़रुत होगी मैं आपको बताऊंगी किसमें कितना डालना है लेमन वाटर चाहिए और मेरे पास टू केजी जो है चिकन है इसका अच्छी तरीक से साफ करके इसका पानी जितना भी चिकन का पानी है डाल दें किसी छली में ताक उसका पानी निकल जाए फिर उसके बाद बदाना शूरु किज़ेगा इसमें पानी ना हो चिकन खुषको औ बाद गया जाए घर पास टीक साटल टीक टीक साटल आप डाले गाया जाए जितना अप को डालते है उसे साफ के डालिए गाया और अबलेक पेपर ने पास 6 टेबल स्पून तो यह हो किया अब गर यह हमारे पास गारलिक पेस्ट पेस्ट यह जंग नहीं खालीज दें गलि स्ञेख जा चूरीज और जाए पवरशा चूरीचे शूरी टाफ लगाअ सिमों झाल तो तो अब मुझेधें को चूरीचे से हमें तरह की मुझाते हैं कुंद तक है vậy आप चाहें तो निबू का पानी जो होता है फ्रेश्च लेमन का वाटर जो होता है वह भी यूज कर सकते हैं इस तरह सारी चीज़ों पर हम इसमें कट लगा लेते हैं अब अब आपको इस पर से दिखा लेहां ताके आपको पता चल जाए कि अबस इस सारी चोरी को और इतना भी ना हो कि बोटी टूटने लगे बस ऐसे दो दो मारें ताके अंदर जैसे बस तिक्के की तरह करते हैं मर्जी है आपकी कि आपने बोटी का साइस क्या रखना है और ये स्पेशल मतलब कोई दावते हैं तो इस तरह की डिशे कि आपने दावत में इसको बनाएं तो सब को ही अच्छी लगेगी और डिफरेंट लगेगी हमारी तो दावतों में ही बनती है तो फिर में इस तरह ही 6 टेबल स्पून ब्लेक पेपर रहें इसके अंदर घबराएगा नहीं कि आपने नमक जो है आप अपनी मर्जी से डालिएगा देख लीजेगा वैसे बनने में भी डल सकता है अगर कम हो तो कोई मसला नहीं है 1 टेबल स्पून 2 टेबल स्पून 3 4 5 6 7 6 7 7 7 7 9 9 10 10 11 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 12 12 12 12 12 12 12 12 13 14 15 15 15 12 15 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 अच्छी तरह बोटी कोटर दपादी जगा दागे अंदर तक उसके मसाले चले जाए जीसे तिक्के में होता है इस तरह के मैंने कट लगाएं इसके उपर यह देखें अब यह लग गया है सारा अच्छी तरह लगने के बाद इसको हम कवर कर देते हैं और मैं रखती हूं इसको मैं चाहे तो अभी भी भी बना सकते हैं लेकिन रखने का फादा है इसके जितने भी इसमें अबने चाहिए डालें लेमन वाटर है ब्लैक पेपर रख लेक गारले के उसका अंदर तक टेस्ट जाएगा चिकन के अंदर मीट में तो फिर जैसे यह मेरे छे साथ गंटे बाद में इसको बनाओंगी तो मैं को दिखाती हूं जी देखे मैं इसको सुबह मेरी नेट करके रखाता है आप जो है एक ते गंटे इसको भुजर गए तो यह कि इस टाइब का वजाएगा पानी इसो पानी मेही जाहिए जहकन का वादी हनी तो इस ही में भी लॉमा कinkने भी पानी चुड़ता है और रह में एफना शोरू करते हैं तो मैंने अपना चुटा आन कर्दिया है है यह भी सब्सके में इसलिंग नेटाई जाता है हुज्बोड व्पलनेंग फोर उअब्ध कर पांच लिए लेके से जड़ा संक गरम करते हैं आपनों तुमा करते हैं चिकन को तुमा करते हैं यहां चाली मैं हिल्की कर देती हूं ताकि मैं टाल दूँ चिकन, बबलिंग ना हो इसमें उड़े ने चीटे ने उड़े करते हैं कि अच्छी तरीके से अब मैं इसकी जो आच है वो तेज कर रही हूं इसकी हाई पर कर दिया मैंने फूल कर दिया इसकी ओवन की स्पीड इसको जरा सा इसमें जब तक इसमें बबलिंग नहीं आ जाएगी जब तरह से हम कवर नहीं करेंगे अब आप इसमें अपना नमक चेक कर लें मुझे थोड़ा सा कम लग रहा था तो मैंने नमक भी डाला इसके अंदर तो आप इस ताइम अभी नमक चेक कर लें कि इसका नमक सही है अब अब जब बबलिंग शुरू हो रही है अब मैं से लो टू मीडियम पर रखके कोकरने रखती हूं ताकि यह अची तरीकी से गल जाए मतलब इसमें गलाना है फिर उसके बाद जितना भी पानी जब गल जाएगा तो उसके बाद जितना भी इसर भी आश करेंगे इसकी क देखें जी इसको 10 मिनेट हो गाए है मैंने ह़लकी आश पर 10 मिनेट रखा हा गा है तो अब इसमें ऐसा पानी आगया ना मतलब बच्छी करने इतना पानी छोड़ा है अब मुझे इसी पानी में ही इसको गलाना है नहीं कि मैं आपको बीच में दिखा दूग से देखें पा जरने defining आपनी आपकार बंपasc altri whether the chicken is more cooking क्योंकि अब निटार Как ओँ नियुक्त भी पहीं हो अब जाए है से अच्छी स्वाबी आपनी 1-6 शुड्यक्च कीका है अब पर बुश्ट में आपकार चूखिए क्योंता पानी ही है कि आपने बढ़ी है इसे साय ड्रीया होगा अगिया आप अचासर अफ्राइब कर लिए और धे लकाने थे शकन लिकल वार अग्ड सिर्ब में अग्यार रिखवा हैं, अगर आपने अग्यार शहरा है देगा लिए आपने लगें अिज को बता है रहना की अचांड हम लिए बन कर रहे हैं और थेंक यू और वाचिंग दे वीडियो